हेलो एवरीवन, दोस्तों SSC CGL 2021 Tier 2 की जो आंसर की है वो 24 अगस्त को SSC की ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in पर अपलोड कर दी गई है। एंड I am sure कि आप सब लोगों ने देख लिया होगा कि आपके रॉ स्कोर कितने आ रहे हैं। अब जो आपका रॉ स्कोर है वही आपका एक्चुअल स्कोर भी है, क्योंकि इस बार कोई नॉर्मलाइजेशन नहीं है लाइक SSC CGL 2020। कुछ लोग परेशान है ये सोच के कि जितना वो एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे कम मार्क्स उनके आए हैं, एरर जितना उन लोग सोच रहे थे उससे ज़्यादा उनके क्वेश्चंस गलत हो गए हैं। तो ये सब सोच के परेशानी है। परेशानी इस वजह से थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि काफ़ी लोग कह रहे हैं कि पेपर काफ़ी ईजी था, तो वो लोग भी जिन्होंने 160-70 भी स्कोर किया है तो वो लोग भी सस्पिशियस हैं कि क्या इतना मार्क्स सफिशिएंट है, क्योंकि पेपर तो इजी था, तो शायद 180-90 लाते तब कोई बात बनती। तो इस तरह की बातें चल रही है, तो इसके बारे में डिस्कशन करेंगे, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। और वो लोग ज़्यादा बुरा फील कर रहे हैं, एक निगेटिव जोन में जा चुके हैं, उनके लिए भी मैं कुछ बात यहाँ पे करूंगा। तो बिना देर किए शुरू करते हैं इस वीडियो। दोस्तों जो भी बातें हम स्टूडेंट्स करते हैं स्पेशली ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे, वो झूठ नहीं होता है बट एग्जैजरेटेड होता है। कहने का मतलब कि जो पेपर हुआ Tier 2 का वो इजी था, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं कि नहीं था। मैंने खुद पेपर सॉल्व किया है, 30-35 क्वेश्चन मैंने खुद सॉल्व किए हैं, सारे मैं नहीं कर पाया, लेकिन वो सॉल्व करके मुझे लगा कि पेपर इजी है, बट उतना इजी नहीं जितना कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पे बताया जा रहा है। पेपर डिसेंट था, लाइक जैसा 2020 का पेपर था उससे थोड़ा इजी कह सकते हैं, लेकिन ऐसा भी नहीं था कि बहुत इजी था। बहुत लोग कह रहे थे कि जैसे 2019 CGL में 18 नवंबर का पेपर आया था उससे भी ईजी है, ऐसा नहीं है, पेपर उससे काफ़ी बेटर था, ठीक है, और मेंस के लेवल का था, ऐसा नहीं था कि बिल्कुल हलवा क्वेश्चन था कि आप बस देख देख के क्वेश्चन आप सॉल्व कर दोगे। तो मेरा अनुमान यह है कि अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो और 90 क्वेश्चन प्लस आपने सॉल्व किया है, एक्यूरेसी आपकी 90 to 95% रहती है, तो आप काफ़ी अच्छा स्कोर करोगे मैथ्स में। अगर आप ऐसा कर रहे हो, इतना स्कोर आपका आ रहा है, 170 प्लस आप स्कोर करो, तो बिल्कुल आप निश्चिंत हो जाओ, आप बहुत अच्छा स्कोर लेके आओगे टीयर 1, टीयर 2, स्पेशली टीयर 2 की मैं बात करूँ तो आप काफ़ी लोगों से आगे रहोगे। इसके लिए बिल्कुल भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आगे बढ़ने से पहले मैं टेक्स्ट बुक के बारे में एक बात बता दूं। टेक्स्ट बुक अभी तक आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड कर रहा था आपके एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करने के लिए, बट अब टेक्स्ट बुक ने यहाँ पे कोचिंग भी स्टार्ट कर दी है, सुपर कोचिंग के नाम से, टेक्स्ट बुक सुपर कोचिंग। यहाँ पे आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म्स के पॉपुलर और एक्सपीरियंस एजुकेटर्स आपको सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाएंगे। इसकी फीस जो है वो 333 पर मंथ है, लेकिन अगर आप मेरा कोड WEE20 use करते हैं तो आपको 20% का डिस्काउंट मिल जाएगा, तो 267 पर मंथ में आप इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। यहाँ पे ये एजुकेटर्स आपको लाइव क्लास देंगे, डाउट्स और रिवीजन क्लासेस भी चलेंगी, प्लस आपको यहाँ पे सारा क्लास नोट्स वगैरह मिल जाएगा सब्जेक्ट वाइज। टेक्स्ट बुक का मॉक टेस्ट का पास जो आप लेते थे वो आपको इस सब्सक्रिप्शन के साथ आपको फ्री मिल जाएगा, तो काफी कम एक ही जगह पे आपको सारा सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा यहाँ पे। तो अगर इस कोर्स के बारे में आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां जाके आप चेकआउट कर सकते हैं और मेरा कोड WEE20 use कर सकते हैं अगर आपको किसी भी तरीके का डिस्काउंट चाहिए होगा तो। अब दोस्तों बात करते हैं उनके बारे में जिनको ऐसा लग रहा है कि उनके मार्क्स काफी कम आ गए और वो लोग काफी ज्यादा परेशान और डिप्रेस्ड हैं।
तो एक बात बताइए आप दोस्तों कि जब आप मॉक्स देते थे तो क्या हर मॉक में आपका सेम मार्क्स आता था? जरूरी नहीं। क्या हर मॉक्स में आपकी एक्यूरेसी सेम होती थी? बिल्कुल नहीं। क्या हर मॉक में आपका परसेंटाइल सेम होता था? बिल्कुल नहीं। तो जब आप एग्जाम भी देने गए ना तो वो भी एक तरीके का मॉक ही था। तो ऐसा हो सकता है कि लास्ट दिन जो आपने मॉक दिया था घर पे उसमें आपने काफी अच्छा परफॉर्म किया था, आपकी एक्यूरेसी काफी अच्छी थी, आपके मार्क्स काफी अच्छे थे, लेकिन जो आपने एग्जाम के दिन जो मॉक दिया उसमें आपका परफॉर्मेंस सेटिस्फैक्ट्री नहीं रहा, आप अपने आप से सेटिस्फाइड नहीं हो पाए। ऐसा हो रहा था पहले भी अलग अलग मॉक्स में, एक बार फिर से हो गया तो इसको लेकर बहुत ज़्यादा परेशान होने की बात नहीं है। मैंने खुद तीसरे अटेम्प्ट में सीजीएल क्लियर किया है। पहला दो अटेम्प्ट मेरा भी ऐसा ही गया था। एग्जाम दे के जब मैं आता था तो बहुत गुस्सा आता था, चिड़चिड़ापन फील होता था, फ्रस्ट्रेशन लगता था कि यार क्या करूं क्या नहीं करूं समझ में नहीं आता है। जो भी टॉपर्स ने बताया, जो भी एजुकेटर्स ने बताया, सारी बातें मैंने फॉलो की, स्टिल मैं क्यों नहीं अच्छा परफॉर्म कर पाया एग्जाम में, ये फीलिंग आती थी हमेशा। लेकिन उस टाइम ऐसा लगता है ना कि यार क्लूलेस, यार कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। तो कुछ चीजें जो है वो अपने वक्त पे ही होती हैं। अभी ऐसा हुआ कि आपने जो एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे एग्जाम आपका खराब गया। कभी ऐसा भी होगा कि जितना आप एक्सपेक्ट करोगे उससे कहीं ज्यादा आपका अच्छा एग्जाम जाएगा, ऐसा भी टाइम आएगा। इसलिए थोड़ा पेशेंस रहो। बुरा लग रहा है it's okay, बुरा लगना is very very normal, लगने दो, लेकिन डिप्रेशन या नेगेटिव फीलिंग के शिकार मत हो जाना इस वक्त में। अच्छा, जो एग्जाम देके अभी आप आए, इसके बाद आपको इतना जरूर क्लियर हो गया होगा, जो कि मैं आपको चिल्ला चिल्ला के हमेशा से कहता रहा हूं कि एजुकेटर्स पर ज्यादा डिपेंड होने की जरूरत नहीं है, कोर्सेज पे ज्यादा डिपेंड होने की जरूरत नहीं है। सेल्फ इंप्रूवमेंट पे काम करो, आपकी जो कमियां हैं उसको आइडेंटिफाई करो और उससे हेल्प लो जो कि आपको उन कमियों को दूर करने में हेल्प करेगा। जो जिसके कोर्सेज सबसे ज्यादा सेल हो रहे हैं वो आपके लिए बेस्ट हो ऐसा जरूरी बिल्कुल नहीं है। तो एक ऐसा एजुकेटर जो कि आपको अपनी कमियों को इंप्रूव करने में हेल्प करे वो आपको चुनना है, इतना तो आपको जरूर समझ में आ गया होगा। प्रैक्टिस करनी है, सेल्फ स्टडी कितना करना है, प्रैक्टिस कितना करना है, इसका अंदाजा आपको लग गया होगा। ठीक है, अब मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं क्योंकि एक बार आप चोट खा चुके हो अब। ठीक है, तो इसीलिए क्या इंपॉर्टेंट है ये अब आप खुद से डिसाइड करो। अब मैं वापस आपको नहीं बोलूंगा कि एजुकेटर इंपॉर्टेंट नहीं है, 10 ही परसेंट या 20% रोल एजुकेटर का, बाकी 80%, ये सब बातें अब आपको खुद दिमाग में क्लियर हो गई होंगी। तो अब अगर अगले अटेम्प्ट में भी आप सेम गलती दोहराते हो तो फिर आपको कोई नहीं बचा सकता है। तो समझदारी वाला काम करो, कोई बात नहीं, एग्जाम थोड़ा खराब हो गया, it's okay, अगले अटेम्प्ट की तैयारी करो, उन सब चीज़ों जो भी गलतियां आपने की उसकी लिस्ट बनाओ, उस पर अमल करो अगले कुछ महीने तक, ताकि अगला जो आपका एग्जाम है वो अच्छा जाए। सीजीएल 2022 में काफ़ी अच्छी वैकेंसीज आने वाली हैं, आपको पता चल गया होगा। तो अब कुछ सोचना नहीं है, टाइम वेस्ट नहीं करना है, ज़्यादा वक्त नहीं बचा है, लेकिन इतना वक्त है कि आप संभल के काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकते हो अगर आप एक प्रॉपर वे में पढ़ो, एक स्ट्रेटजी बना के पढ़ो, एक प्लानिंग के साथ पढ़ो, स्मार्टली थोड़ा पढ़ो। ऐसा हो सकता है कि आपने डिस्कवर किया हो कि आपका जो टेम्परामेंट है, सब कुछ आपने पढ़ रखा था, आपने रिवाइज अच्छा से किया था, मॉक टेस्ट अच्छे से दिया था, प्रैक्टिस अच्छे से किया था, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, बार बार रिवीजन भी किया था, लेकिन जो आपका टेम्परामेंट था एग्जामिनेशन हॉल में वो काफ़ी खराब था, उसके वजह से आपका पेपर खराब हो गया। तो कोशिश करो कि अपना टेम्परामेंट आप कैसे इंप्रूव कर सकते हो। क्या उसके लिए आपको योगा करने की जरूरत है, या ज़्यादा मॉक्स देने की जरूरत है, या ज़्यादा देर कंटिन्यू थ्रू आउट ज़्यादा लंबे वक्त तक पढ़ने की जरूरत है। तो फिगर आउट करो, कमियां फिगर आउट करो और उसको कैसे आप इंप्रूव कर सकते हो, रेक्टिफाई कर सकते हो अगले अटेम्प्ट से पहले, वो फिगर आउट करो और काम करना शुरू करो। एक बात मैं यहाँ बताना चाहूँगा आपको, जो कि एजुकेटर्स अमूमन नहीं बात कर रहे हैं इसके बारे में, ssc आजकल इतना सिंपल पेपर क्यों सेट कर रहा है? मैं इजी नहीं बोल रहा हूँ, मैं सिंपल बोल रहा हूँ, क्योंकि कंपेयर करें पेपर लाइक 2017, 16, 15, 14 से, तो आजकल के जो से पेपर आ रहे हैं पिछले 2-3 साल से, तो काफ़ी सिंपल पेपर आ रहा है। कोई भी नया कॉन्सेप्ट बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही है, बट कैलकुलेशन पार्ट ही है जो कि थोड़ा उसको टफ बना देता है। अपार्ट फ्रॉम कुछ भी नयापन हमें पेपर में नहीं दिख रहा है। ऐसा क्यों ssc ऐसा क्यों कर रहा है? वो इसलिए कि ssc को भी पता है कि जब से ये ऑनलाइन एजुकेशन आ गया है तब से एक पर्टिकुलर सेक्शन है स्टूडेंट्स का जो कि इसका बहुत ज़्यादा फायदा उठा रहे हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा सेक्शन ऐसा भी है जिनको ये रिसोर्सेज अभी भी नहीं है, जो गांव में रहते हैं जहाँ पे इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है या उनके पास इतने पैसे नहीं कि वो ऑनलाइन कोचिंग वगैरह भी अफोर्ड कर सकें। दोनों को फेयर चांस मिले, फेयर अपॉर्चुनिटी मिले, इसके लिए ssc ऐसा पेपर सेट कर रहा है जिससे कि जानकारी किसके पास ज़्यादा है वो मैटर नहीं कर रही है। मैटर वो करता है जिसका दिमाग कितना ज़्यादा तेज़ है, टेम्परामेंट कितना बेटर है, कैलकुलेशन किसकी अच्छी है, ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग सब्जेक्ट किसकी अच्छी है, वही अच्छा परफॉर्म करेगा। ऑब्वियसली जो ज़्यादा अच्छे कोचिंग में पढ़ रहा है उसके पास नॉलेज ज़्यादा हो सकता है, लेकिन ये सब क्वालिटीज जो हैं वो आप खुद से डेवलप करते हो अपने सेल्फ स्टडी से या सेल्फ इंप्रूवमेंट से। तो इस वीडियो में बस इतना ही। निराश बिल्कुल मत हो, काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आने वाली है। एक एक दिन जो आप निराशा में बिताओगे वो आपका वेस्ट होगा, ऐसा मत करो। एक एक दिन काफ़ी ज़्यादा प्रीशियस है। जैसा कि मैंने कहा, लिस्ट बनाओ कमियों की और उन कमियों को आप कैसे दूर कर सकते हो उसके बगल में वो लिखो, या अगर आप फिगर आउट नहीं कर पाओगे कि ये कमी मैं कैसे दूर करूँ तो आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हो या कमेंट कर सकते हो, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा, I promise. बस आपका क्वालिटी क्वेश्चन होना चाहिए कि एक्चुअल में आप मुझे लगे कि हाँ आप कुछ प्रॉब्लम से एक्चुअल में जूझ रहे हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।